नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे जियो फाइनेशिल स्टोक के बारे में अभी के टाइम दोस्तों एक बहुत बड़ी गोड न्यूज हमें देखने को मिल दहीं है अब क्या वो न्यूज है वो इस वीडियो में डिसकसन करेंगे 360 रुपीस के लेवल पे जहाँ पे मार्केट में हमें गिरावट देखने को मिल दिये वहीं पे स्टोक जो आपका धाई परसन हमें तेजी भी नजर आ रही है सुबह के टाइम 5-6% की तेजी थी लेकिन फिर मार्केट के उपर प्रेसर थोड़ा ज़्यादा बड़ा और शेर में गिरावट हमें देखने को मिली तो यहाँ पर यह तेजी के पीछे वज़ा क्या है जियो फाइनेशिल हमने देखा कि कुछ महीने जब यह कंपनी आई थी तो फिर एक गिरावट हुई 6 महीने तक स्टॉक कंसुल्डेट किया अभी के टाइम अगर आप देखेंगे तो स्टॉक जो है वो कंटिनियो हमें जंप दिखा रहा है काफी लोगों का यह मानना है जैसे यह जो स्टॉक है तो इस तो 260 का जब इसका ब्रेक आउट हुआ था वहाँ पर सजेसन दिया था अभी के टाइम 360 भी पहुँच चुका है बहुत जल 400 भी होगा काफी लोगों का यह मानना है कि जिस परकार से रेलाइंस जो है slow चला है ठीक वैसे ही जियो फाइनेशल भी slow चलेगा दीखे वो सारी चीजे तो सही है क्योंकि कोई भी श्टॉक जो है जब उसका बढ़ने का टाइम होता है तो वो बढ़ता है और वो जब कंसोलिडेट करता है तो उसका टाइम प्रियर कंसोलिडेशन का भी बहुत ज़दा हो जाता है लेकिन जियो फाइनेशल में अगर देखा जाए तो आने वाले टाइम में बड़े-बड़े इवेंट्स हमें देखने को मिलेंगे तो इस वज़़े से जियो फाइनेशल में अभी के टाइम जो तेजी है वो अभी भी हमें बाकी नजर आ रही है अभी भी तेजी यहाँ पर हमें देखने को मिल सकती है ऐसा में इसलिए वो डाओं क्योंकि दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे लोग रिलाइंस से भी कंपेर कर रहे है तेकि रिलाइंस ग्रूप का यह शेर है लेकिन यहाँ पर रिलाइंस एक बहुत बड़ा श्टोक है इस वज़़े से उसको चलने में टाइम लगता है लेकिन जियो फाइनेशल का मार्केट के ब उस हिसाब से नहीं है इसका मार्केट के बिलाइंस से 10 कुना छोटा है इस वज़े से नॉर्मली यहाँ पर छोटी छोटी ड्यूज पर भी यह रियक्ट जो है वो कर जाता है फाइब दीज में अगर आप डेटा देखेंगे तो नॉर्मली 2% का ही डाउनफॉल हमें नजर आया वन मंत की बात करूँ तो 3% की तेजी 6 मंत में यहाँ पर 61% तक के कंपनी ने हमें रिटर्न निकाल के दिये है continue stock आपका जम किया है आज की दिन अगर आप चेक करते हैं तो यहाँ पर market के उपर pressure है bank nifty, sensex यहाँ पर sensex and nifty 1500-200 point के आसपास हमें गिरावट जो है वो नजर आ रही है फिर भी overall यहाँ पर geofinancial जो है अच्छा performance दिखा रहा है क्योंकि जो सबसे बड़ी good news वो यह है कि geofinancial blackrock enter into joint venture for wealth management broking business तो दोस्तों यहाँ पर जो हमें चाहिए था जो geofinancial के investors को चाहिए था वो news हमें देखने को मिल चुकी है हमने यह देखा कि geofinancial जो है blackrock के साथ deal कर रहा है अब उस time वो news आई थी shares आपके jump किये थे 200 स्ती के असपास price चल दा था तो उस time हमें मनजोरी चाहिए थी CB की तो अभी यहाँ पर सारी चीज़े धीरे-धीरे करके नजदीक आ रही है और अभी यहाँ पर geofinancial service का blackrock के साथ यहाँ पर joint venture हो चुका है अब joint venture को अतलब कि यहाँ पर partnership हमें देखने को मिल चुकी है और यहाँ पर यह जो partnership है वो wealth management and broking business में यहाँ पर हमें नज़र आ चुकी है जो कि बहुत ही बड़ी good news हमें यहाँ पर देखने को मिल चुकी है इससे होगा क्या इससे देखे यह होगा कि कोई भी finance company होती है उसके लिए main जो important चीज़ होती है वो होती है पैसा अब जैसे कि मान दो मैं अगर finance का काम कर रहा हूँ और मेरे पास सामने वाले को देने के लिए पैसे ही नहीं होगे तो मेरा finance का काम जो है वो मतलब ज़्यादा दिन तक चलेगा ने तो इसी वज़े से यहाँ पर जियो financial अगर finance का काम कर रहे है इसके पास बहुत ज़्यादा पैसा होगा तो यह क्या करेगी कि अपने जितने भी customer है जो EMI पर जो भी product buy कर रहे है तो वो अपना वो इसी लिए finance यहाँ पर provide करवा पाएगा जियो financial तो यहाँ पर अगर जियो financial blackrock के साथ joint venture करता है जिसके पास fund की कोई कमी नहीं है जो कि दोस्तो blackrock इसके पास fund की कोई कमी नहीं है और अगर जियो financial यहाँ पर joint venture अभी जो इसे हो चुका है तो इसका मतलब यह है कि यहाँ पर आने वाले time में जियो financial जो है एक monopoly create कर लेगा अब monopoly create कैसे होगी वो भी हम जानेंगे monopoly दोस्तो इस परकार से हमें देखने को मिलेगी कि जैसा कि हमने देखा कि Reliance जो है उसने Jio launch किया Jio sim तो उस टेम हमने यह देखा कि कहीं सारे दोस्तो airtel भी थे और what a phone idea भी था लेकिन जैसे ही यहाँ पर Jio आया तो अब सिरुप दो ही बचे एक तो airtel और एक Jio बाकी जो छोटे छोटे चोटे चितने भी player थे वो guy भो चुके क्यों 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 दोस्तों Jio ने सुरुआद में सारी चीजे फ्री करवाई data बहुत ज़्यादा सस्ता किया अभी के टाइम जब काफी ज़्यादा लोगों के पास sim जा चुकी है Jio कि इस वज़े से अभी वापिस रही लेवल पे लेके आ गई प्राइज तो अभी यहाँ पर main point Jio financial में भी यही strategy यहाँ पर भी हो सकती है क्योंकि हमने यह देखा है अगर आप चेक करते है pair comparison में तो हमें यह देखने को मिल दा है कि बजाज फिंसर फर्स नंबर पे है market cap के इसाब से और बजाज फिंसर जो है वो second नंबर पे और तीसे नंबर रखते है Jio financial market cap के इसाब से चार लाग 31,000 करोड का market cap है और दो लाग 69,000 करोड का इन दोनों का जैसे बजाज फिंसर बजाज फाइनस profit भी अच्छा कर रही है 4,000 करोड 3,600 करोड लेकिन Jio financial normally यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है 293 करोड का profit हमें देखने को मिल रहा है लेकिन चीजे यहाँ पे बदल कहां पे रही है debt पे अब अगर आप यहाँ पे debt चेक करते हैं तो बजाज फिंसर का जो debt है इसका जो debt है दोनों यहाँ पे 5,000 करोड का debt है दोनों का मिला के और Jio financial के उपर जो debt है वो है zero अब यहाँ पर हमें क्या देखने को मिल रहा है जो जितना भी दोस्तो debt है इसके उपर क्या लगता है interest लगता है अब सबको पता है कि अगर हम debt लेते है तो उसके उपर भी आज भी लगता है तो इसके उपर क्या लगता है interest लगता है interest के चक्कर में यहाँ पर यह अपना जो भी finance है finance का जो rate है वो कम नहीं कर सकते है और जीयो के उपर यहाँ पर किसी परकार का कोई अगर आप देखेंगे तो डेट है नहीं तो इस वज़े से जीयो फाइनेशिल कस्टरमर को एक्टरेक्ट करने के लिए यहाँ पर अपना जो इंटरेस्ट रेट है वो कम कर सकते हैं जैसे कि यहाँ पर इन्हों ने जीयो सिम में किया था सारी सुरुवाद में तो फ्री में दिये थे और डेटा बहुत सस्ता कर दिया था कस्टमर आए और अब जादा कस्टमर जुड़ गए तो उसके बाद इन्हों ने सारी चीज़े सही सेटल कर दी तो यही चीजे हो सकती है डेट है जीरो इनके पास जो भी ऐसेट है एक लाग उनिस जार करोड रिजर जो पड़ा है एक लाग करोड का यह सारा घर का पैसा है तो ऐसे मैं अगर यह सुरुआद में कस्टमर को आकर सिथ करने के लिए बजाज फाइनेस को यहाँ पर बड़ी n का इंटरेस्ट ले रा है और वही अगर मैं जी ओ फाइनेसल से करवा रहा हूं एक यहाँ पर बड़ा भुंच सकते हो यही चीज़े हैं कि अगर यहाँ पर अभी के टाइम ब्लेक रॉक के साथ हमें देखने को मिल रहा है कि डील हो चुकी है अब ये डील हमें joint venture देखने को मिल चुका है तो अगर बड़े fund की भी जरूत होती है तो जियो financial यहाँ पर blackrock से arrange कर सकता है तो ऐसे में यहाँ पर हमें in future जियो financial बजाज finance को भी टकर देते वे नजर आ सकता है यहाँ से जो यह market cap आपको 2 lakh करोड का देखने को मिल गा है आने वाले समय में 5 से 10 lakh करोड का भी हो सकता है यह सारी चीज़े एक दो दिन में नहीं होगी एक दो साल, दो साल, तीन साल का समय भी लगेगा और यह भी याद रखना जैसे जैसे जीओ financial बड़ा होगा इसकी share की जो तेजी है वो धीरे धीरे होती रहेगी जैसे reliance जैसे देखने को मिलेगी और अभी के time अगर आप चेक करते हैं तो जैसे इसके उपर debt है नहीं इस वज़े से अगर आप interest भी देखेंगे तो यहाँ पर zero देखने को मिल दा है quarterly wise interest अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर हमें zero देखने को मिल दा है क्योंकि company को किसी को यहाँ पर interest देना ही नहीं है और अगर मैं investors में बात करूँ तो FI वालों की, DI वालों की holding अच्छी है promoters की holding अच्छी है promoters ने increase किया है technically अगर देखा जाए तो stock जो है वो strong है यहाँ पर मैं आपको एक level भी बताया था 260 रुपे का जैसे breakout हुआ एक बड़ी तेजी हमें देखी stock अपकर यहाँ पर हमें retest भी होते वे नजर आया फिर एक बड़ा bull run हमें यहाँ पर देखने को मिला अभी आगे क्या target रह सकते है उसके बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो सबसे पहले Fibonacci levels यहाँ पर हम set करने वाले Fibonacci के साब से अगर देखा जाए Fibonacci के साब से अगर मैं बात करूं तो volatility का सामना हमें करना पर सकता है लेकिन जिनका view long term है वो यहाँ पर easily बने रह सकते हैं क्योंकि बजाज finance को एक बड़ी टकर यहाँ पर हमें मिल सकती है